अस्सलाम वालेकुम, राम राम, सत श्री अकाल दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं कबूतर के सूखे की बीमारी का इलाज। पिछली वीडियो में मैंने लकवे की बीमारी का इलाज बताया था जो कि 100% रिजल्टेड है, और ऐसे ही मैं अब आपको सूखे की बीमारी का इलाज बताने जा रहा हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। मैं सबसे पहले आपको बता देता हूं सूखे की बीमारी का पता कैसे लगता है। ये जो हड्डी है हमारी, जब सूखे की बीमारी में कबूतर आता है तो ये हड्डी बहुत ज्यादा पैनी और बड़ी सी हो जाती है, ठीक है। और इसकी जो साइड होती है ना वो सब कमजोर हो जाता है। तो सबसे पहले लेना है हमें सरसों का तेल, ठीक है दोस्तों। थोड़ा ही सरसों का तेल लेना है, हमें ज्यादा नहीं लेना। और उसके बाद लेना लहसुन। लहसुन हमें छोटे छोटे काट लेना है। मैं दिखा देता हूँ आपको हाथ में लेके। ये देखिए, आपको एक लहसुन की कली में से कम से कम 3 फांक काट लेनी है, ठीक है दोस्तों। ये मैंने छोटे छोटे लहसुन काट लिए हैं और ये मैं सरसों के तेल में डाल रहा हूँ। ये सरसों के तेल में मिला के आपको धूप में रखना है, ठीक है दोस्तों। आपको ये धूप में रखना है सरसों के तेल में डालने के बाद। उसके बाद दोस्तों आपको लेनी है ये है ज़ेनफ्लॉक्स OZ। मैं आपको, ये छोटा है, मैं आपको पूरा स्क्रीन पर दिखा दूंगा पत्ता, ठीक है दोस्तों। ये ज्यादा ना लाएं क्योंकि एक गोली में से हमें 10 टुकड़े करने होते हैं, ठीक है। मतलब कि 10 गोली बन जाएंगे, तो ज्यादा ला के इतना यूज आता नहीं है। ये देखिए साइज, इतनी साइज तोड़ना है आपको एक गोली में से, छोटा सा, ज्यादा बड़ा नहीं लेना है। देखिए एक गोली और साइज देख लीजिए, एक गोली में से 10 टुकड़े करने हैं ये, ठीक है दोस्तों। ये मैंने आपको तोड़ के दिखा दिया है। वो छोटा भाग जो दिख रहा है सिर्फ वो यूज करना है, ठीक है। 10वां भाग लेना है। और यह है इवियोन 400 mg की, ठीक है दोस्तों। इसका भी मैं तरीका आपको बता दूंगा आपको कैसे यूज करना है। ये सूखे की बीमारी का बेहतरीन इलाज है और रिजल्टेड है, खुद यूज करा हुआ है, बिना यूज करे आपको बताया नहीं है, ठीक है, खुद यूज करा है। सबसे पहले आपको सरसों का तेल लेना है, उसमें लहसुन मिला लेना है, देखिए, और ऐसे एक लहसुन निकालना है, ठीक है दोस्तों, और कबूतर को खिला देना है। उसके बाद आपको एक गोली लेनी है, ये गोली भी देनी है, ठीक है। ये दिन में 2 बार देनी है, ये एक सुबह देनी है और एक शाम को देनी है, ठीक है दोस्तों। और इसको देने के बाद आपको लेना है इवियोन का कैप्सूल। इवियोन का कैप्सूल आपको शाम के टाइम देना है। ये तकरीबन आपको देना है 9 से 10 बजे के आसपास, ठीक है दोस्तों। मतलब रात को देना है ये 9 से 10 बजे। मैं आपको दोबारा सारा सामान दिखाया तो सरसों का तेल, इवियोन, ज़ेनफ्लॉक्स OZ।